आपको पता है कि देश में हर साल 90,000 क्रोड रुपया का खाना बरबाद हो जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम वक्ट पर पहचान नहीं पाते हैं ति एक फसल का कॉंसा हिस्सा या फल का या सब्जी का कॉंसा खराब है वो अपने साथ में जो सबजी या फल होता है उसको खराब करना शुरू कर देता है अगर कोई ऐसा solution हो जिससे आपको पता चल पाए कि ये सबजी या फल अभी खाने के लिए तयार हो चुका है इसके shelf life इतनी बची है इसको तुरंद consume कर लिया जाना चाहिए आई देखते हैं कहान इंटिलो लैप्स की और किस तरह से ये food processing की दुनिया को बदल रहे है फिर उस चर्चा पर वापस लोटेंगे देश में हर साल करीब 60 मिलियन टन से अधिक भोजन या तो खराब होता है या फिर बरबाद हो जाता है वर्तमान में जिस दर से हर साल खाना बरबाद होता है अगर उसमें से आधे खाने को भी बरबाद होने से बचाया जा सके तो एक अरब अतिरिक्त लोगों को खाना खिलाया जा सकता है खाद्य उद्योग में गुणवत्ता वाले खाद्य उत्पादों को बरबाद होने से बचाने और उनकी क्वालिटी सुनिष्चित करने के मकसद से गुरुग्राम बेस्ट एग्रिटेक स्टार्टप इंटेलो लेब्स AI आधारित सॉफ्टवेर और सॉर्टर के साथ सामने आया है ताकि खाद्य उत्पादों और क्रिशी वस्तुओं की गुणवत्ता का परीक्षन और विशलेशन किया जा सके हम लोग जब स्टार्ट किये तो हमने अपनी कुशलता है पहचानी की वो थी डेटा साइंस में और इमेज प्रोसेसिंग में और हमेशा हमने यह दिखा कि भारत में ही नहीं पूरे दुनिया भर में काफी फूड वेस्ट होता है जब वो एक पोजिशन से दूसरी डेस्टि करते हैं सिर्फ अपने मुबाइल फोन्स के जरिये और इसके साथ ही हमने शुरुआत की इंटेलो लाब्स की AI आधारित मुबाइल एप्लिकेशन और सॉर्टर स्मार्टफोन के जरिये उन हजारों लोगों की मदद कर रही हैं जो रंग, आकार और देखने में कमी के आधार पर ग्रेडिंग द्वारा सप्लाई चेन में गुनवत्ता की जाच करते हैं जबकि AI आधारित मल्टी कमोडिटी सॉर्टर दोशपूर्ण, ओवरसाइज़, अंडरसाइज़ और कम पके या अधिक पके उत्पादों को अलग कर फ्रेश फूट इंडस्ट्री की मदद करता है ये एक बहुती आसान अप है और ये हमने प्ले स्टोर पे भी डाल रखी है जिसको की हम आगे चलके सारे फार्मर्स को भी देना चाहते हैं इंटेलो लेब्स नाकेवल भारतिय क्रिशी क्षेत्र को तकनीक के जरिये मजबूत बनाने का काम कर रही है बलकि क्रिशी प्रद्योगी की के क्षेत्र में गुनवत्ता और सुरक्षा को लेकर अमेरिका, यौरोप, दक्षिनपूर्व, एशिया, आस्ट्रेलिया और करते हुए पूरी दुनिया में अपनी पकड बना रही है